तो दोस्तों YouTube पर जितने भी चैनल होते हैं उन पर ये वाला जो पार्ट होता है जो आप मेरे साइड में देख रहे हैं, जिसको मैंने हाईलाइट किया है, ये वाला पार्ट होता है YouTube channel banner, या फिर आप इसको YouTube banner भी कह सकते हैं या यूट्यूब आर्ट भी कह सकते हैं। अब आपके पास भी अगर कोई चैनल है तो आप इस बैनर को कैसे बना सकते हैं अपने मोबाइल से और फिर उसे अपने चैनल पर कैसे सेट कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में कंप्लीट ट्यूटोरियल के माध्यम से आपको यही बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं creator guide.
तो दोस्तों ये जो ऐप आप देख रहे हैं अभी फिलहाल, ये है PixelLab, काफ़ी पॉपुलर है, आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, अदरवाइज इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और जैसे आप इसे ओपन करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। ये जो न्यू टेक्स्ट है, सबसे पहले हमें इसको डिलीट करना है, ऊपर से हमें डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे राइट साइड में ऊपर तीन बिंदु, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे है इमेज साइज, इस पर जाएंगे और यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करके कस्टम वाली जगह हम यहाँ YouTube channel banner सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। तो ये एक हमारे सामने फॉर्मेट आ गया। अब हमें यहाँ पे साइड में बीच वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे शेप ले लेना है और शेप को क्या करेंगे हम लोग, बड़ा कर लेंगे, ऐसे बड़ा बड़ा के इसको बड़ा कर देंगे पूरी तरह से। ये देखिए बड़ा हो गया ना, काफ़ी तरीके से बड़ा हो गया और ये इस तरह से ये हो गया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, ओपेसिटी है ना इसकी, ये कर देंगे हम ट्वेंटी टू कर देते हैं। चलिए ट्वेंटी टू हमने यहाँ पे कर दी, ट्वेंटी वन हो रहा है, ट्वेंटी टू ओपेसिटी कर दी और यहाँ पे हमने इस तरह से कर दिया। इसके बाद क्या करेंगे हम, ये प्लस वाले पे निशान पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में जाएंगे, कोई भी वॉलपेपर ले लेंगे, जो भी आपके पसंद का वॉलपेपर हो आप ले सकते हैं। अभी मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि बनाया कैसे जाता है, फिर आप थोड़ा सा अपना माइंड, अपनी क्रिएटिविटी लगा के काफ़ी अच्छा बना सकते हैं। मैं आपको एक प्रोफेशनल बैनर बनाने का तरीका बता रहा हूँ। तो फिलहाल मैंने ये वॉलपेपर लिया हुआ है ब्लैक कलर का, तो ये यहाँ पर मैंने ले लिया, इंपोर्ट कर लिया। इसको भी क्या करना है, यहाँ पे यहाँ पे देखिए रिलेटिव साइज में जाएंगे और इस पर क्लिक करके इसको पूरा बड़ा कर लेंगे। उसके बाद हम इस वाले निशान पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पे ऊपर नीचे कर लेंगे ताकि थोड़ा अच्छा सा दिखे। अब क्या है, ओपेसिटी वाला ये ना पूरा ब्लैक नहीं दिख रहा, थोड़ा वाइट वाइट दिख रहा है, थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। इनको हम यहाँ पे लॉक कर देते हैं, लॉक कर दिया। इसके बाद वापस से हमें इसमें जाना है और फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और हमें एक ये एक फॉर्मेट है यूट्यूब की तरफ से, इसको भी यहाँ पे जो है लेकर आना है। इस फॉर्मेट का जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वापस से रिलेटिव साइज में जाएंगे और इसको भी हम बड़ा कर देंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है जिसको आप समझ लीजिए कि यहाँ पे पूरा का पूरा जो ये फॉर्मेट है ये टीवी है, फिर डेस्कटॉप पे आप देख सकते हैं साइड में, यहाँ तक टैबलेट में दिखाई देगा और मोबाइल में सिर्फ ये वाला एरिया ही दिखाई देगा। तो हमें इस एरिया के अंदर ही सारा का सारा काम करना है। तो वापस हम जाएंगे और इसको भी हम यहाँ पे लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद क्या होता है कि हिलता विलता नहीं है, हम कुछ भी काम कर सकते हैं। इसके बाद हम इंपोर्ट करेंगे, कोई भी अपना फोटो ले लेंगे या फिर अपना लोगो आप ले सकते हैं। पीएनजी होना चाहिए। पीएनजी अगर आपको करना नहीं आता तो आई बटन में एक वीडियो मिल जाएगा, मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुका हूं कि आपको एक क्लिक में ऑनलाइन कैसे आप पीएनजी कर सकते हैं किसी भी फोटो को। मैंने यहाँ पे क्रॉप किया इसको और यहाँ पे इसको इस तरह से कर दिया, तो यहाँ पे इसको हम लगा लेंगे। अब मुझे थोड़ा सा इसको मान लो जूम भी करना है तो मैं जूम भी कर सकता हूँ। ये देखिए मुझे यहाँ पे ये करना है और मैं देखिए इसको जूम कर दूंगा। जैसे जूम करूँगा, क्योंकि मुझे इतने ही ऑप्शन में बनाना है इसको, और यहाँ पे जूम करने के बाद वापस क्लिक करूँगा तो यहाँ पे लॉक हो जाएगा ये। अब मैं क्या करूँगा, इसको इस तरीके से यहाँ पे सेट करूँगा। देखिए इस तरीके से सेट करूँगा मैं, यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे सेट कर दूँगा, थोड़ा सा यहाँ पे सेट कर दिया। ये देखिए हमारा फोटो हो गया सेट। चाहे तो हम इस पर स्ट्रोक भी दे सकते हैं, आपकी मर्जी है, आप देना चाहें स्ट्रोक तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस पर जाएंगे और यहाँ पे आपको स्ट्रोक का ऑप्शन मिल जाएगा। क्लिक करेंगे, वाइट हो गया। और भी कम कर सकते हैं स्ट्रोक को, ऐसे भी कर सकते हैं, चाहे तो दे सकते हैं, चाहे तो नहीं दे सकते। मुझे अच्छा नहीं लग रहा तो मैं इस पर स्ट्रोक नहीं दे रहा हूँ फिलहाल। तो चलिए मैं इस पर स्ट्रोक हटा देता हूँ क्योंकि मुझे ठीक नहीं लग रहा है, तो हटा दिया मैंने स्ट्रोक। और इस तरीके से हम यहाँ पे इसको रख देंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, आ, नेम लिखेंगे अपना चैनल का। तो यहाँ पे ए पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे न्यू टेक्स्ट, और इस पर हम लिख देंगे अपने चैनल का नेम। जैसे मान लो मेरे चैनल का नाम है creator guide, तो आप अपने चैनल का जो नेम हो वो लिख सकते हैं। और creator guide के बाद आप और भी कुछ लिख सकते हैं, आपकी जो मर्जी हो। आ, मैंने creator guide यहाँ पे लिख दिया, मेरे ये चैनल है। अब मैं इसका फ़ॉन्ट मुझे चूज़ करना है। अब फ़ॉन्ट कैसे चूज़ करूँगा, तो फ़ॉन्ट के लिए मुझे जाना पड़ेगा इस वाले ही ऑप्शन पे, और यहाँ पर कलर भी आप चूज़ कर सकते हैं, पर मुझे वाइट ही ठीक लग रहा है। फ़ॉन्ट में हम जाएंगे और ये मीम फ़ॉन्ट यहाँ पर है, ये वाला मैं चूज़ कर लेता हूँ। कोई और भी चूज़ कर सकते हैं आप। और अगर आपके PixelLab में काफ़ी सारे फ़ॉन्ट तो मिल ही जाएंगे। अगर आपको और भी ज़्यादा फ़ॉन्ट चाहिए तो आप गूगल पे लिखिए कि free font download for PixelLab, आपको दुनिया भर के फ़ॉन्ट मिल जाएंगे और आप फ़ॉन्ट को डाउनलोड कर पाएंगे। तो मैं ये वाला यूज़ कर रहा हूँ। साइज़ इसका कितना रखना है ये सोचने वाली बात है। तो यहाँ पर जाते हैं हम और यहाँ पे एक साइज़ का ऑप्शन भी है, तो इस पर देखता हूँ मैं, आ, ये साइज़ ठीक है, बस बहुत बहुत है। इसके बाद हम क्या करेंगे, पोजीशन में जाएंगे और इसको भी यहाँ पे जो है पोजीशन अभी यहाँ पे देखते हैं, तो ऊपर नीचे का पोजीशन आ रहा है। तो यहाँ पर ये जो है इसको रिलेटिव पोजीशन में जाके हम बीच में रख देंगे। देखिए बीच वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे बीच में आ चुका है, ठीक है। अब इनको भी हम लॉक कर देते हैं ताकि ये हिले ना। लॉक करने के बाद क्या होता है, ये हिलता नहीं है, ये देखिए नहीं हिल रहा ना। इसके बाद अब मेरा जो चैनल है वो है creator guide, यानी Facebook या फिर इंस्टाग्राम या फिर यूट्यूब के रिगार्डिंग मैं कुछ भी आपको सिखाता हूँ। तो यहाँ पे और भी कुछ लिखना चाहे तो सेम ऐसे ही टेक्स्ट लगा के आप कुछ भी फॉन्ट कोई भी कलर वगैरह में लिख सकते हैं। वॉलपेपर आप कोई भी चेंज कर सकते हैं। आगे बता रहा हूँ और क्या करना है। तो अब हमको क्या करना है, इस प्लस वाले निशान पर क्लिक करना है और यहाँ पर फ्रॉम गैलरी में जाना है। और ये देखिए यूट्यूब, Facebook, इंस्टाग्राम, इनके लोगो मैंने पीएनजी ऑलरेडी गूगल से डाउनलोड किए हुए हैं, तो मैं इनको यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम लाते हैं यूट्यूब को। तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा ये लोगो आ गया है। तो रिलेटिव साइज में आप जाइए और यहाँ पे क्या किए, इसको छोटा कर दीजिए। इसको आप कर दीजिए, ध्यान रखिएगा कितना छोटा आपने किया है। तो 20 पे मैं यहाँ पे रख लेता हूँ, तो 20 यहाँ पे ओके, तो मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ।
तो यहाँ पे ये आ गया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको भी लॉक कर देंगे। यहाँ पे देखिए लॉक कर दिया मैंने। इसके बाद वापस से जाते हैं और हम दूसरा भी लेकर आते हैं। तो यहाँ पर हमें वापस से प्लस पे जाना है और फ्रॉम गैलरी में जाना है। इस बार हम Facebook लेकर आते हैं। तो Facebook का भी काफ़ी बड़ा सारा लोगो आ गया है। तो इस पर भी मैं जाता हूँ रिलेटिव साइज में और इसको भी मैं बिल्कुल छोटा कर देता हूँ। वो तो बिल्कुल बाहर चला गया है, और छोटा कर देता हूँ, और छोटा कर देता हूँ, और बिल्कुल छोटा कर देता हूँ। मतलब इतना ही छोटा करूँगा जितना इसके साइज में ये बैठ सके। तो यहाँ पे इसको रख देते हैं हम बिल्कुल यहाँ पे। यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे इसको रख दिया है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इंस्टाग्राम का भी इस तरह ले आएंगे और यहाँ से भी इंपोर्ट कर सकते हैं आप और प्लस से भी कर सकते हैं। ये इंस्टाग्राम आ गया, ये भी पीएनजी है। तो इसका भी हम जो है रिलेटिव साइज में जाते हैं और बिल्कुल छोटा कर देते हैं, बिल्कुल छोटा। आ, और ये मेरे हिसाब से ठीक है, ये भी और छोटा होएगा, ये इसको भी यहाँ पे रख देते हैं, बिल्कुल यहाँ पे और छोटा इसको करते हैं। तो I think अब ये सही है। तो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी में बना रहा हूँ, लेकिन आपको मैंने तरीका बता दिया किस तरह आपको बनाना है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। आप चाहें तो Facebook को यहाँ साइड में लाके और यूट्यूब जो है ना इसको अभी मैंने लॉक किया हुआ है, तो मैं इसको एक बार खोल देता हूँ लॉक को, और यूट्यूब को मैं यहाँ ले आता हूँ। तो मुझे यूट्यूब का थोड़ा सा और बड़ा लग रहा है, और छोटा कर सकते हैं हम इसको, और यहाँ पे इसको सेट कर सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे। और यहाँ पे जो Facebook है आ, इसको भी थोड़ा सा यहाँ पे लगा सकते हैं हम, और इसको हम Facebook को और छोटा कीजिए करेंगे। आ, ये देखिए थोड़ा सा, तो इस तरह से देखिए और छोटा, थोड़ा ज़्यादा छोटा हो गया ये, थोड़ा सा बड़ा करेंगे इसको और यहाँ पर इसको सेट कर देंगे। और यहाँ पर ये हमारा यूट्यूब हो गया और यहाँ पर ये हमारा जो है इंस्टाग्राम हो गया। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरह से देखिए ये हमारा तैयार हो गया। अब हमें करना क्या है, हमें ये पीछे वाला जो ऑप्शन है इसको हटा देना है। तो यहाँ पे हम जाएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, ये वाला जो ऑप्शन था इसको हम डिलीट कर देंगे। यहाँ पे हमने डिलीट कर दिया। डिलीट करने के बाद इसको हम, तो इस तरह से हमारा जो है बन चुका है ये। अब हम इसको लगा के दिखाते हैं आपको कि ये किस तरह से लगेगा। उससे पहले हमें यहाँ पे एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, इस पर क्लिक करेंगे, एक्सपोर्ट इमेज पे जाएंगे और यहाँ पे सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे। तो ये हमारा गैलरी में हो गया है। अब मैं आपको लगा के दिखाता हूँ कि इसको हम लगाएंगे कैसे। तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपना जो YouTube चैनल है उसको ओपन कर लिया है डेस्कटॉप मोड पे, और यहाँ पे आप कैमरे का जो चिन्ह देख रहे हैं इसको हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरह का ऑप्शन हमको दिखाई देगा और यहाँ पे ये पूछेगा हमसे चेंज करने का ऑप्शन बैनर इमेज। तो अभी मैंने दूसरा लगा रखा है, तो मैं यहाँ पे चेंज पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं यहाँ पे चेंज पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे हमारे सामने ये हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी। मैं ब्राउज करूँगा और ये वाला हमने बनाया था, इस पर मैं क्लिक करूँगा। अब क्लिक करने के बाद ये हमसे पूछेगा कि देखिए भाई इस तरह का ये दिखाई देगा पूरी तरह से, तो एकदम सही दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ पे डन कर दूंगा। अब डन करने के बाद देखिए हो चुका है मेरा, मैं यहाँ पे पब्लिश कर दूंगा।
पब्लिश मैं यहाँ पे जैसे ही करूँगा, यहाँ पे आपको दिखाऊंगा मैं कि हमारा जो बैनर है वो किस तरह से दिखाई दे रहा है। तो मैं यहाँ पे देखिए your channel पे जाता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए ये हमारा जो है बैनर बन चुका है। तो इस तरह के साथ हमने अपना जो है बैनर बना लिया है। तो आप भी अपना थोड़ा क्रिएटिविटी लगाइए और इस तरह से एक बैनर क्रिएट कीजिए। आप अपने हिसाब से जो लिखना चाहते हैं, जो लोगो लगाना चाहते हैं, जो वॉलपेपर लगाना चाहते हैं, वो सब गूगल से डाउनलोड करके अपना बैनर तैयार कर सकते हैं।
तो दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे कि हम मोबाइल से इस तरह का YouTube banner कैसे बना सकते हैं, इसके बाद कैसे हम इसको सेट कर सकते हैं अपने चैनल पर। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ही करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए। इसी तरह की वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।